नमस्कार। आज बात भाजपा की रीति और नीति की। भाजपा लगातार कह रही है और कहती आई है कि हम ईमानदार के साथ में चलते हैं, भ्रष्टाचारियों के खिलाफ चलते हैं। तो अब क्या भाजपा ने वो अपनी रीति और नीति बदल दी है? ये मैं क्यों कह रहा हूं? ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि राजस्थान की ही बात करें तो पिछले दिनों लगभग पिचहत्तर नए चेहरे भाजपा के साथ जुड़े हैं, जो कि बड़े चेहरे हैं, जिनमें से 40 तो अफसर हैं जो रिटायर्ड अफसर हैं, अधिकारी हैं। अब देखिए, उन 40 अफसर और रिटायर्ड अधिकारियों में से अधिकांश अधिकारी ऐसे हैं जिनके खिलाफ भ्रष्टाचार जैसे मामले पहले से ही हैं। अब यदि भ्रष्टाचार जैसे मामले उनके सामने हैं, उनके खिलाफ भाजपा के सामने भ्रष्टाचार के आरोप अधिकारियों पे लगे हैं, तो उन भ्रष्टाचार पे आरोप लगे हुए अधिकारियों को भाजपा शामिल क्यों कर रही है? तो जैसा कि क्या कांग्रेस आरोप लगाती है कि जो कोई भी हो, कितना भी बड़ा भ्रष्टाचारी हो, आरोपी हो, भाजपा ज्वाइन करते ही पाक साफ हो जाता है, वो सफेद हो जाता है, यानी कि उसके सभी आरोप धुल जाते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि पिछले कई दिनों से राजस्थान में भाजपा एसटी, एससी, ओबीसी को साधने की कोशिश कर रही है और इस बार यह मामला इसलिए टफ हो गया क्योंकि राजस्थान की बात करें तो राजस्थान में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत इस बार मजबूत नजर आ रहे हैं। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत मजबूत इसलिए नजर आ रहे हैं कि जो वो योजनाएं लेकर आए हैं, उन योजनाओं के दम पर इस बार वो सरकार को रिपीट कराने का दावा कर रहे हैं। खुद मुख्यमंत्री अशोक गहलोत महंगाई राहत कैंपों में जाकर लोगों से फीडबैक ले रहे हैं और लोगों से बातचीत कर रहे हैं। इसके बाद में अभी भी मुख्यमंत्री अशोक गहलोत एआरसीपी को लेकर एक बड़ी यात्रा शुरू कर रहे हैं, जिसके बाद में वो राजस्थान के सभी जिलों में जाएंगे और वहां पर एआरसीपी का मुद्दा उठाएंगे, साथ ही जनता से समर्थन भी मांगेंगे। भले ही मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और सचिन पायलट के बीच अभी भी खींचतान जारी हो, लेकिन मुख्यमंत्री अशोक गहलोत चाहते हैं कि इस बार सत्ता रिपीट हो। अब मैं बात करता हूं भाजपा की। भाजपा की बात करें तो भाजपा पर जिस तरीके से भाजपा कहती है कि हम ईमानदार छवि वाले व्यक्तियों के साथ में काम करते हैं, तो पिछले दिनों जो अधिकारियों को आ, शामिल किया गया है भाजपा में, उनके खिलाफ मामले देख लीजिए पुराने आप, किस तरीके के भ्रष्टाचार जैसे मामले उनके उनके खिलाफ हैं और उन अधिकारियों को आप ले रहे हैं। भाजपा चाह रही है कि एसटी, एससी, ओबीसी को साध कर संतुलन बनाया जाए राजस्थान के सभी विधानसभा क्षेत्रों में, क्योंकि उन्हीं के दम पर राजस्थान में सरकार में सत्ता में वापस भाजपा आ सकती है। आपको बता दें कि इसको देखते हुए कई बड़े चेहरे भी शामिल हुए और आने वाले समय में कई और चेहरे भाजपा में शामिल होने जा रहे हैं। अंदरूनी खबर यह है। अब आप बात करें कि जिस तरीके से ज्योति मिर्धा, सुभाष महरिया, पूर्व मुख्यमंत्री पहाड़िया के बेटे ओम प्रकाश पहाड़िया, इन सबको भाजपा में शामिल करवाया गया। भाजपा में ये लोग शामिल हुए और जिसके बाद में अब भाजपा संतुलन बनाने की कोशिश कर रही है। कांग्रेस लगातार यही आरोप लगा रही थी कि क्या क्या भ्रष्टाचार जैसे व्यक्ति जिनके खिलाफ मामले हो, क्या वो भाजपा में शामिल होते हैं, उनके भ्रष्टाचार जैसे आरोप और पाक साफ हो जाते हैं, क्या उनके आरोप जो हैं वो साफ हो जाते हैं। इसको देखते हुए अब राजस्थान में ये क्यों किया जा रहा है, ये इसलिए भी किया जा रहा है कि राजस्थान में इस बार सत्ता परिवर्तन और सत्ता में वापस आया जाए। जिस तरीके से भाजपा ने राजस्थान में परिवर्तन यात्रा निकाली, समर्थन जुटाया, उसके बाद में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यहाँ पर सभा की, सभा में लोगों को संबोधित किया और जिस तरीके से कहा कि कमल का फूल ही हमारा चेहरा होगा, इस बार मुख्यमंत्री का चेहरा भी नहीं होगा। ये एक बड़ा माइनस पॉइंट भी राजस्थान में हो सकता है कि बिना चेहरे के पहली बार राजस्थान में चुनाव लड़ रही है भाजपा। ये हो सकता है किसी प्लान का भी हिस्सा हो, लेकिन कहीं ना कहीं माना जा रहा है कि वसुंधरा राजे राजस्थान में बड़ा चेहरा था, जिनको चेहरा नहीं बनाया गया, उसका खामियाजा राजस्थान में भाजपा को भुगतना पड़ सकता है। लेकिन वसुंधरा राजे को भी अब साधने की कोशिश लगातार जारी है, किसी भी कमेटी का उनको हिस्सा नहीं बनाया गया है। अब क्या वो वसुंधरा राजे को तवज्जो दे रहे हैं, किस तरीके से उनको साधने की कोशिश करेंगे, ये देखने वाला होगा। लेकिन मुख्यतः जो हमारा ये टॉपिक आज का ये था कि क्या भाजपा में शामिल होते ही सभी आरोप धुल जाते हैं, चाहे वो कैसा ही व्यक्ति हो, कोई भी व्यक्ति हो। तो जिन अधिकारियों के खिलाफ भ्रष्टाचार जैसे मामले थे, उन अधिकारियों को भाजपा में शामिल किया गया। शामिल होते ही क्या वो पाक साफ हो गए? वो अधिकारियों को भी ये डर था कहीं ना कहीं कि भाजपा की सरकार आएगी, ऐसा हुआ तो हमारे खिलाफ बड़ा एक्शन हो सकता है। इसको देखते हुए भाजपा ज्वाइन की। अब बात कर लेते हैं कि किस तरीके से क्या राजस्थान में सत्ता रिपीट हो सकती है। राजस्थान में सत्ता रिपीट के लिए भाजपा को भी एकजुट होना पड़ेगा, क्योंकि राजस्थान में लगातार मुख्यमंत्री खुद दौरे करके जन समर्थन मांग रहे हैं इस बार और सत्ता रिपीट का ऐलान कर रहे हैं, दावा कर रहे हैं। भाजपा की परिवर्तन यात्रा कितनी सफल हो पाती है यह देखने वाला होगा, लेकिन उससे भी महत्वपूर्ण अब यह होगा कि अब कुछ ही दिन बचे हैं आचार संहिता लगने में। आचार संहिता को लगने में लगभग सात या आठ अक्टूबर से आचार संहिता लगेगी, तब तक क्या कितनी बड़ी रैलियां कौन कर पाता है। दूसरी तरफ क्या कांग्रेस और राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी का भी क्या गठबंधन होने के आसार हैं, क्योंकि हनुमान बेनीवाल मना कर चुके हैं। दूसरी तरफ अंदर खाने खबर यह है कि इस बार हनुमान बेनीवाल कांग्रेस को अंदरूनी सपोर्ट करेंगे। एक बार पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की नागौर में सभा प्रस्तावित थी, लेकिन किसी कारणों से वो कैंसिल हो गई और अब मुख्यमंत्री अशोक गहलोत खुद नागौर में सभा करेंगे। इसके बाद में वसुंधरा राजे की सभाएं प्रस्तावित हैं। तो तमाम तरीके के सिनोरिये देखते हुए अभी फिलहाल के आकलन में ये लग रहा है कि दोनों ही पार्टियों में कांटे की टक्कर है और आने वाले समय में देखने का यह होगा कि क्या कौन सी पार्टी एकजुट होकर चुनाव लड़ती है और कौन सी पार्टी बाजी मार ले जाती है। कैमरामैन देवेश के साथ सागर चौधरी। अगले कार्यक्रम में फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। फेसबुक पे देख रहे हैं तो लाइक फॉलो करें, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो सब्सक्राइब।